साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ, तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, आज रीमा की ननद एक हफ्ते के लिए अपने मायके में रहने के लिए आने वाली थी। रीमा के पति ने सारा नाश्ता लाकर दे दिया था कि मेरी बहन आएगी तो चाय के साथ ये नाश्ता दे देना, मेरी ज़रूरी मीटिंग आ गई है, मैं उनसे आकर मिलूँगा। तो रीमा ने अपने पति जय को कहा, आज आप समय पर घर आ जाइएगा। थोड़ी देर के बाद रीमा की ननद पारुल घर आ जाती है। रीमा ने अपनी ननद पारुल से पूछा, अरे दीदी, आप बच्चों को साथ क्यों नहीं लाई? तो पारुल ने कहा, भाभी, बच्चे अपनी दादी के पास रह गए हैं। ये सुनकर रीमा के चेहरे पर एक संतोष सा झलकने लगा कि अच्छा ही है कि इसके बच्चे साथ नहीं आए। साध संगत जी, वैसे पारुल अपने मायके में आना नहीं चाहती थी, पर अपने भाई जय के ज़्यादा कहने पर वो मना भी नहीं कर पाई। चार साल पहले जब से पारुल की माँ का देहांत हो चुका है, तब से उसकी भाभी रीमा का व्यवहार बिल्कुल बदल गया है। जय की शादी को पाँच साल हो गए हैं और पारुल का एक प्यारा सा भतीजा है। पर पारुल की भाभी रीमा भाई बहन का आपस में प्यार बर्दाश्त नहीं करती। रीमा नहीं चाहती थी कि उसकी ननद पारुल मायके में आए, पर पारुल अपने भाई के बुलाने पर आ ही जाती थी। इतने में रीमा पारुल के लिए पानी का गिलास लेकर आती है और उतनी ही देर में रीमा की बड़ी बहन नैना भी घर आ जाती है। तो रीमा ने कहा, अरे दीदी, आपने तो फ़ोन भी नहीं किया, आने से पहले एक बार बताया तो होता। तो रीमा की बहन नैना ने कहा, अरे आज तुम्हारे जीजा जी को कुछ काम था, मैं घर पर फ्री थी तो मैंने सोचा चलो आज अपनी बहन से मिल आती हूँ। तो रीमा ने कहा, बहुत अच्छा किया दीदी। फिर रीमा की बहन नैना ने पारुल को देखा तो पूछा, अरे पारुल, तुम कब आई? पारुल ने कहा, मैं कुछ देर पहले ही आई हूँ। फिर रीमा ने कहा, आप दोनों बैठिए, मैं आप दोनों के लिए चाय बना कर लाती हूँ। तो रीमा कुछ देर के बाद चाय नाश्ता लेकर आती है और दोनों के लिए प्लेट में नाश्ता लगा देती है। रीमा अपनी ननद पारुल की प्लेट में आलू के पकौड़े और दो चार काजू बादाम रख देती है और अपनी बहन नैना की प्लेट में खूब सारे काजू बादाम और पनीर के पकोड़े रख देती है। पारुल ने ये सब देखा पर उसने कुछ भी नहीं कहा, क्योंकि वो अपने मायके केवल भाई के लिए ही आई थी। तो रीमा की बहन नैना ने कहा, पारुल तुम भी लो ना। तो रीमा ने कहा, अरे दीदी, मेरी ननद पारुल को ऐसे नाश्ते की आदत नहीं है, इन्हें बाद में खाना पचाने में मुश्किल हो जाएगी।
ये सुनकर पारुल की आंखों से आंसू आ गए, पर वो अपने आप को संभाल लेती है। चाय पीने के बाद रीमा अपनी ननद से कहती है, दीदी चलिए खाने की तैयारी कर लेते हैं। तो रीमा की बहन नैना ने कहा, चलो मैं भी चलती हूँ। रीमा ने कहा, दीदी आप मेरे कमरे में चलकर आराम से बैठिए, पारुल दीदी को तो ये सब काम करने की आदत है, इनके घर कौन सा काम वाली लगी है। तो पारुल ने कहा, हाँ नैना आप बैठो, मैं और भाभी सारा खाना बना लेंगे। वो दोनों रसोई में जाती हैं तो पारुल देखती है कि आलू और टमाटर की सब्जी बनी हुई थी। तो पारुल ने कहा, अरे भाभी सब्जी तो बनी है, हम रायता बना लेते हैं, हम तो तीन ही जन हैं खाने वाले। तो रीमा ने कहा, अरे नहीं दीदी, ये सब्जी तो सुबह की बनी हुई है, मेरी बहन को वैसे भी देसी घी का खाना खाने की आदत है, ये सब्जी हम दोनों खा लेंगे। तो पारुल ने कहा, ठीक है भाभी। फिर रीमा और पारुल दोनों मिलकर शाही पनीर की सब्जी, हलवा और पराठे बना लेते हैं। खाना डाइनिंग टेबल पर लगाकर रीमा अपनी बहन और अपनी ननद दोनों की थाली लगाती है। बहन की थाली में पराठे, लबालब घी, पर ननद की प्लेट में घी का नामो निशान नहीं था। रीमा की बहन नैना सब देख रही थी, पर उसने कुछ भी नहीं कहा, चुपचाप खाना खा लिया। खाना खाने के बाद रीमा ने अपनी ननद से कहा कि पारुल दीदी आप आराम करिए। ये सुनकर पारुल गेस्ट रूम में चली जाती है और रीमा अपनी बहन नैना को लेकर अपने कमरे में आ जाती है, जहां रीमा का बेटा खेल रहा था। थोड़ी देर में रीमा का बेटा सो जाता है तो रीमा अपनी बहन नैना को दो शॉल दिखाती है और कहती है कि दीदी ये देखो, ये शॉल मैं आपके लिए लाई थी, पिछले हफ्ते हम घूमने गए थे और ये शॉल मैं पारुल दीदी के लिए लाई हूँ। नैना ने दोनों शॉल को देखकर कहा, रीमा दोनों शॉल के कपड़े में तो बहुत ज़्यादा फ़र्क है। तो रीमा ने कहा, हाँ दीदी, आपके वाला शॉल दो हज़ार रुपये का है और पारुल दीदी का केवल पाँच सौ रुपये का है। मैंने अपने पति जय से रुपए ले लिए थे और उन्हें कहा था कि मैं खरीद लूँगी, अब भला आदमियों को कपड़ों की पहचान कहाँ होती है। फिर नैना ने कहा, रीमा तुमसे एक बात पूछूं? तो रीमा ने कहा, हाँ दीदी बोलिए। फिर नैना ने अपनी बहन रीमा से पूछा, तुम अपनी ननद पारुल के साथ ऐसा व्यवहार क्यों करती हो? तो रीमा ने कहा, कैसा व्यवहार दीदी? नैना ने कहा, मैंने देखा तुमने खाने पीने में और अब ये शॉल खरीदने में भी कितना भेदभाव किया। तो रीमा ने कहा, दीदी उनका ज़्यादा हिसाब नहीं है, उन्हें इन चीज़ों की आदत नहीं है और जय अपनी बहन से बहुत प्यार करते हैं, मुझसे ये सब बर्दाश्त नहीं होता। तो नैना कहती है, पहली बात रीमा, अगर तुम्हारी ननद पारुल का ससुराल अमीर नहीं है तो तुम्हें यहाँ उसके मायके में उस पर ज़्यादा ममता और प्यार लुटाना चाहिए। साड़ी हो या कोई भी चीज़ हो, तुम्हें उसके लिए अच्छी से अच्छी लानी चाहिए ताकि उसके भी अरमान पूरे हो सके। क्या हमारा भाई हमसे प्यार नहीं करता? तुम्हें पता है, एक दिन तुम्हारी मामी सास हमें मिली थी, वो मुझे बता रही थी कि कैसे अपने पिता के जाने के बाद पारुल ने अपनी माँ को और अपने छोटे भाई जय को संभाला। पारुल ने नौकरी की ताकि उसके भाई की पढ़ाई बीच में ना रुक सके। अपने लिए वो एक पैसा भी नहीं बचाती थी। अगर उस समय तुम्हारी ननद अपने बारे में सोचती तो तुम जो सुख आज भोग रही हो वो तुम कभी नहीं भोग पाती। तुम्हारी ननद कुछ लेने के लालच में नहीं आती है, वो यहाँ अपने भाई के लिए आती है, नहीं तो वो एक मिनट भी यहाँ ना रुके। वो अपने पति को भी कुछ नहीं बताती कि तुम उसके साथ कैसा व्यवहार करती हो। नैना ने कहा, रीमा बहन, घर की बेटियों का दिल कभी नहीं दुखाना चाहिए, ये बात भगवान को भी बुरी लगती है। तो रीमा ने कहा, दीदी मुझसे गलती हो गई, आगे से मैं कोई भी काम ऐसा नहीं करूँगी। फिर नैना अपने घर चली जाती है। थोड़ी देर में पारुल सोकर उठकर अपने कमरे से बाहर आती है। तो रीमा ने अपनी ननद पारुल से पूछा, दीदी क्या मैं चाय बना दूँ? तो पारुल ने कहा, भाभी मैं बना लूँगी। तो रीमा ने कहा, आप क्यों बनाएंगी, मैं बना कर लाती हूँ और चाय के साथ नमकीन बिस्किट भी लेकर आती हूँ। फिर कहती है, दीदी आप चाय पीकर तैयार हो जाइए, आज मौसम बहुत अच्छा है, हम बाज़ार चलते हैं। पर पारुल ने कहा, भाभी मुझे तो कुछ भी नहीं चाहिए। रीमा ने कहा, दीदी मुझे लाना है। फिर वो अपने बच्चे को लेकर बाज़ार चली जाती हैं। बाज़ार में जाकर एक बढ़िया सी दुकान पर जाकर रीमा कहती है, भैया कोई बढ़िया सी साड़ी दिखाइए। फिर पारुल से पूछती है कि दीदी ये साड़ी आपको कैसी लगी? तो पारुल ने दो साड़ियाँ पसंद की और कहा कि भाभी ये बहुत ही सुंदर है, आप ये ले लो। रीमा वो साड़ी खरीद लेती है और घर पर आकर वो साड़ी पारुल को देते हुए कहती है, दीदी ये साड़ी आज मैंने आपके लिए खरीदी है। पारुल ने कहा, भाभी ये साड़ी तो आपने अपने लिए पसंद की है, मुझ पर आपने इतना खर्चा क्यों किया? तो रीमा ने कहा, दीदी ये आपका मायका है और हाँ दीदी मैं अपने व्यवहार के लिए आपसे माफ़ी मांगती हूँ, मैं ना समझ थी तो मैं गलती कर बैठी।
मैंने कभी भी आपके साथ दिल से प्यार नहीं रखा, पर मैं आज आपसे एक वादा करती हूँ कि मैं कभी भी आपको आगे शिकायत का मौका नहीं दूंगी। तो पारुल ने कहा, भाभी मैं आपसे कभी भी नाराज़ नहीं थी। दोनों ननद भाभी एक दूसरे के गले लग जाती हैं, एक की आंखों में खुशी के तो दूसरे की आंखों में पश्चाताप के आंसू बह रहे थे। साध संगत जी, आपको आज की ये साखी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.